सो है नमस्का दोस्तों आप सभी लोगों का स्वागत है कि आप किस तरह से 4K as well as 2K plus HDR 4K plus HDR को अपने कोई भी Android डियोस में अनेबल कर सकते हैं यहां पर इस वीडियो में में आपको वो मेतर दिखाना वाला हूँ कि इसके लिए आपको कोई भी तरह का रोड किसी भी तरह का फा करना पड़ेगा यहां आप देख सकते हैं मेरा वीडियो में चल रहा है जो कि काफी अच्छी तरह से हमको देखने को मिल जाता है यहां ब्राइटनेस काफी हाई इसलिए आप थोड़ा इगनोर मार सकते हैं तो यहां पर देख सकते हैं हमने 4K plus HDR में रन कर रहा है अगर मान नहीं रहेगा सारी बते में आपको दिखाने वाला किस तरह से अन्यब्ल करना है अगर आपको यह में पसंद आए तो वीडियो को आप इसलिए लाइक कर सकते हैं चल को सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो हमारा यहां पर आप इसलिए 4K plus टू के में अनेबल कर सकते हैं यह तो यही मैं वर्क पर उठा आएंगे चक्ठेस सब्सक्राइंग पर करी जो ही तो यहाँ पर आपको वही सिर्फ यहां पर आपको सो करेगा इसके बाद यहां पर बात कर लेते इसको कैसे आप इस लिधी अनेबल कर सकते हैं तो सिंपल सा गाइस जो ही अपने यहां पर आपको दिखाता हुआ उसका कौन सा वर्जन है तो यहां पर देख सकते मेरा ही नाम टेक रस दिख्या हुआ है फिर आप मत बताना कि यह आपने एडिट किया हुआ है यहां पर यूट्यूब बीट्या में आपको अपडेट करें जिसका बाउट इंफोर्मेशन जा अच्छा खासा प्रोसेसर आपको देखने को मिल जाता है तो इजली हैंडल कर पाता है अगर आपका डिवाइस में डेटा बहुत कम है तो आपका जो डेटा है वह यहां पर एक ही वीडियो में पूरा वन जीबी को ले जाएगा फिर आप अपना पूरा दिन बेकर जाएग इससे अच्छा है कि आप 4K के में रहने दो और 2K या HD में वीडियो देख लो यहां पर मेरा जो डेटा है वह तो अनलुमिटेट है तो मैं इसली डेक पाता हूं क्यूंकि यहां पर जो वीडियो है वह अच्छा खासा हीट अप कर सकता है क्यूंकि इस 4K में काफी अच्छ में देख लेना कैसा वीडियो लगा प्लिस कोमेंट करके बाता देना एक नया वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें जिल मिलते अगले वीडियो में तब तक लिए जय हींद